गुड मॉर्निंग बच्चों। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे electric potential energy के बारे में और हमें एक एक्सप्रेशन ऑब्टेन करना है potential energy of a system of two point charges, three point charges और जब पॉइंट charges को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में रखा हो तब potential energy क्या होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर यह जानना ज़रूरी है कि potential energy क्या होती है। potential energy आप नाइन्थ स्टैंडर्ड से पढ़ते हुए आ रहे हैं। potential energy वो एनर्जी होती है जो पोजीशन की वजह से होती है। ओके, अगर मासिस को अपनी पोजीशन पर रखना है तो जितना वर्क डन करना पड़ेगा उनको इनफाइनाइट से उठाकर ला के रखने में, उसको बोलते थे ग्रेविटेशनल potential energy, या आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है। ओके, बिल्कुल उसी तरीके से charges को अगर इनफाइनाइट से लेके आए और अपनी अपनी लोकेशन पर असेंबल करें तो टोटल जितना वर्क डन करना पड़ेगा वो उस सिस्टम की electric potential energy के इक्विवेलेंट होगा या इक्वल होगा। सो, यहाँ पर डेफिनेशन क्या लिखी है जल्दी से पढ़ लेते हैं। Electric potential energy of a system of point charges may be defined as the amount of work done in bringing or assembling the charges at their location by bringing them from infinity. Infinity से उठा के charges को लाओ, अपनी अपनी लोकेशन पर असेंबल करो, जितना वर्क डन करना पड़ेगा वो उस सिस्टम की electric potential energy होगी। ओके, अब जल्दी से हम एक्सप्रेशन पढ़ लेते हैं potential energy of a system of two point charges. तो यहाँ पर हमारे पास दो charges हैं, charges के नाम है Q1 और Q2। इनको आपको अपनी लोकेशन में असेंबल करना है। Q1 यहाँ P1 पे रखा है, Q2 यहाँ पर रखना है P2 पर, इनके बीच की डिस्टेंस है यहाँ पर R12, इनको यहाँ पर असेंबल करना है। सो potential energy निकालनी है इस सिस्टम की। तो इस सिस्टम की potential energy निकालने के लिए आपको इन दोनों charges को एक एक करके इनफाइनाइट से लाना होगा और जितना वर्क डन होगा उस वर्क डन को टोटल ऐड कर लेना होगा। सो, वो इस सिस्टम की क्या होगी, potential energy होगी। सो, जब हम पहले Q1 charge को लेके आए, यहाँ पर इस P point पर लोकेट किया, P1 point पर लोकेट किया, तो यहाँ पर कोई फील्ड थी नहीं। जब यहाँ पर कोई फील्ड नहीं थी तो यहाँ वर्क डन कितना हो गया, जीरो हो गया। यानी Q1 charge को इनफाइनाइट से P1 तक लाने में कोई वर्क डन नहीं हुआ, साइंटिफिक वर्क डन नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर कोई फील्ड ही नहीं है जिसके अगेंस्ट वर्क करना पड़े। बट अब हम चार्ज Q2 charge को लेके आएंगे इनफाइनाइट से P2 point पर, तो हमें वर्क डन करना पड़ेगा यहाँ पर। क्यों क्यों करना पड़ेगा यहाँ पर? क्योंकि Q1 की फील्ड होगी और जब Q1 की फील्ड होगी तो Q1 की फील्ड के अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा। ऐसा दिख रहा है यहाँ पर Q1 positive है, सो यहाँ पर इस लोकेशन पर रखना है, सो यहाँ पर फोर्स ऑफ रिपल्शन एक्ट करेगा, तो इसके अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा। ओके, सो इस तरीके से कितना वर्क करना पड़ेगा वो हमें कैलकुलेट करना है। तो पहले हम कैलकुलेट करते हैं कि P1 पर जो Q1 charge रखा है उसका R12 distance पर जो पॉइंट है P2, इस पर पोटेंशियल कितना है। तो पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है one upon four pi epsilon naught Q one upon R one two, यानी Q अपॉन आर होता है। तो यहाँ पर चार्ज क्या है, Q1 है और डिस्टेंस कितनी है, R12 है।
अब इस पॉइंट का या इस पॉइंट चार्ज का यहाँ पर पोटेंशियल कितना है? ये है V1। अब आप दूसरे चार्ज को लेके आ रहे हैं Q2 को, तो इनफाइनाइट से कितना वर्क करना पड़ेगा? Work equal to potential into charge. Potential कितना? V1 और चार्ज कौन सा है हमारा यहाँ पर? Q2। सो इसकी वैल्यूज रख दी तो हमारा एक्सप्रेशन बना one upon four pi epsilon naught, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two. ये यहाँ पर हमारा एक्सप्रेशन बन गया। किस चीज का एक्सप्रेशन बना? वर्क डन का, जो हम Q2 से ले, को लेके आए इनफाइनाइट से P2 point पर। अब पूरे सिस्टम की potential energy कितनी होगी? पूरे सिस्टम में कितने charges हैं? दो charges हैं। सो पूरे सिस्टम की potential energy कितनी हो जाएगी? Q1 को लाने में वर्क डन प्लस Q2 को लाने में वर्क डन। Q1 को लाने में वर्क डन था W1, Q2 को लाने में वर्क डन है W2, तो W1 plus W2, यानी U का फॉर्मूला हो जाएगा W1 zero होने की वजह से one upon four pi epsilon naught Q1 Q2 over R one two, यानी ये सिस्टम की potential energy हो गई। ये सिस्टम की potential energy है जब यहाँ पर हमारे दो पॉइंट charges हैं। ओके, बिल्कुल इसी तरीके से इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए अगर हमारे पास थ्री पॉइंट charges होंगे तो क्या करना होगा? तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप इसको किस तरीके से करेंगे। मैं इसका कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, आप इसको खुद करके देखिएगा। I hope आप इसको कर पाएंगे। यहाँ पर Q1 charge को इनफाइनाइट से P1 point तक लेके आए, I hope कोई वर्क डन नहीं करना पड़ेगा जैसा कि प्रीवियस में। फिर Q2 charge को लेके आए, ओके, तो किसके अगेंस्ट वर्क डन करना पड़ेगा? Q1 की फील्ड के अगेंस्ट वर्क डन करना पड़ेगा। फिर Q3 को लेके आए, तो Q3 को जब आप P3 point पे लेके आएंगे, क्योंकि यहाँ पर थ्री charges है, तो Q1 और Q2 दोनों की फील्ड के अगेंस्ट वर्क करना पड़ेगा। सो इनके पोटेंशियल निकालिए और पोटेंशियल निकाल के Q3 से मल्टीप्लाई कर दिए, that will be W3। W1 W2 आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं। सो इस सिस्टम की potential energy क्या हो जाएगी, जहां पर थ्री charges हैं, पहले को लाने में वर्क डन, फिर दूसरे को लाने में वर्क डन इनफाइनाइट से, तीसरे को लाने में वर्क डन, तीनों को क्या करो सिंपली आप ऐड कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। सो आप इसको करके देखना, अगर कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना या फिर मुझे पर्सनली व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हो। वेरी सिमिलरली एन charges वाला फॉर्मूला भी देखना है, यहाँ पर एन charges वाला क्या है। सो I hope mathematics वाले बच्चे तो अच्छी तरीके से इसको समझ पाएंगे, और बायो वालों को अगर कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो यहाँ पर। ओके, यहाँ पर एन charges को करके किया है। अब बिल्कुल इसी तरीके से एक चीज और पढ़ लेते हैं यहाँ पर, ये पढ़ना भी बहुत जरूरी है। Potential energy आपको निकालना है दो पॉइंट charges की, लेकिन वहां पर फील्ड है, एक्सटर्नल फील्ड है। सो आप एक्सटर्नल फील्ड के अगेंस्ट आपको काम करना पड़ेगा, मीनिंग there by यहाँ पर ये दो charges हैं Q1 और Q2, इनको यहाँ पर लाके रखना है। ओके, बट यहाँ पर ऑलरेडी फील्ड है, प्रीवियस वाली प्रॉब्लम में फील्ड नहीं थी, तो यहाँ पर फील्ड है तो इस फील्ड के अगेंस्ट काम करना पड़ेगा। तो कैसे काम करेंगे, मान लो इस चार्ज की वजह से यहाँ पर पोटेंशियल कितना है, वी आर वन है, यहाँ पर पोटेंशियल कितना है, वी आर टू है। सो आपको जब आप Q1 को उठा के इनफाइनाइट से लेके आएंगे इस पॉइंट पर, तो इसकी फील्ड के अगेंस्ट काम करना पड़ेगा। ओके, तो कितना वर्क डन करना पड़ेगा, सो पहले चार्ज को लेके आएंगे तो वर्क डन करना पड़ेगा Q1 one into we one या V R one. Okay, very similarly Q2 को लेके आएंगे तो कितना वर्क डन करना पड़ेगा against the external field, Q2 into V R two.
Okay, ये इस एक्सटर्नल फ़ील्ड के अगेंस्ट आपको वर्क डन करना पड़ रहा है। ओके, और इनमें आपस में भी होगा पोजीशन में। ओके, इनकी पोजीशन की वजह से। सो एक दूसरे के ऊपर भी फोर्स एक्सर्ट करेंगे तो उसके अगेंस्ट भी वर्क डन करना पड़ेगा against the force exerted by Q one. वो कितना हो जाएगा? One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two, जैसे हमने अभी डिराइव किया था। ओके, आर वन टू यहाँ पर बीच की डिस्टेंस हो गई। सो पूरे सिस्टम की जहाँ पर आपके दो charges हैं और एक्सटर्नल फ़ील्ड भी प्रेजेंट है, सो उसकी टोटल potential energy क्या हो जाएगी? उसकी टोटल potential energy हो जाएगी Q one V one plus Q two V two. ये तो हो गया आपको assembling in two charges simply यहाँ पर। ओके, और इनके बीच की यानी कितनी? One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R one two. So ये formula total potential energy of system का है, कब? जबकि वहाँ पर फ़ील्ड प्रेजेंट है। तो इस वीडियो को देखिए अच्छी तरीके से, और यहाँ पर जितने भी मैंने टॉपिक बताए हैं, दो तीन टॉपिक बताए हैं, इनको अच्छी तरीके से पढ़िए। Okay, if you still have any kind of doubt then do let me know in the comment section. Last में यही बोलूँगा मैं कि घर पर रहिए, अच्छी तरीके से पढ़ाई कीजिए और अच्छा से रिस्पॉन्स दीजिए। Okay, thank you so much.